Dear students, physics Hindi YouTube channel पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में हम कक्षा दसवीं के विज्ञान के पेपर के कंप्लीट सॉल्यूशन के बारे में डिस्कस करेंगे, जो कि आपके लिए बोर्ड परीक्षा के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। पहला क्वेश्चन है, न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? तो आप सभी को पता होगा, जेम्स चैडविक ने न्यूट्रॉन की खोज की थी। इसके बाद गाइस देखिए, यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन पूछा गया है, कोशिका का पावर हाउस किसे कहते हैं? तो माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का पावर हाउस कहते हैं। थर्ड क्वेश्चन है, एल्यूमिनियम का सही इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है, तो एल्यूमिनियम ए एल थर्टीन जो होता है तो इसका सही इलेक्ट्रॉन विन्यास होगा two comma eight comma three, तो इसका option number C right answer हो जाएगा। इसके बाद आते हैं हम दूसरे क्वेश्चन पर, जिसमें आपको रिक्त स्थान भरने हैं। तो पहला क्वेश्चन है, प्रकाश डेड डेड डैश रेखा में गमन करता है, तो प्रकाश एक सीधी रेखा में गमन करता है, यानी डायरेक्ट स्ट्रेट लाइन में प्रकाश गमन करता है। आवेश की प्रवाह की दर को क्या कहते हैं? विद्युत धारा कहते हैं। यहाँ पर इंग्लिश में लिखा हुआ है तो आप हिंदी में लिख देना क्या, विद्युत धारा। इसके बाद गाइस तीसरे क्वेश्चन में पूछा गया है, इनमें से चार प्रश्न दिए हैं, तीन क्वेश्चनों को आपको सॉल्व करना है। तो इसमें पहला क्वेश्चन पूछा गया है, परमाणु संख्या से आप क्या समझते हो? गाइस इसकी अगर आपको pdf फाइल चाहिए तो वीडियो डिस्क्रिप्शन लिंक डाल दूंगा, वहां से आप डायरेक्टली download भी कर सकते हो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने के बाद। तो देखिए परमाणु संख्या क्या किसे कहते हैं? तो रसायन विज्ञान एवं भौतिकी में सभी तत्वों का अलग-अलग परमाणु क्रमांक है, जो एक तत्व को दूसरे तत्व से अलग रखता है। तो किसी तत्व का परमाणु क्रमांक उसके तत्व के नाभिक में स्थित प्रोटॉनों की संख्या के बराबर होता है। इसके बाद गाइस दूसरा क्वेश्चन पूछा गया है, प्रकाश के परावर्तन के नियम लिखिए। तो परावर्तन के यहाँ पर दो नियम होते हैं, दोनों को लिख दिया गया है। नंबर एक, आपतित किरण, परावर्तित किरण, अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं। नंबर दो, आपतन कोण तथा परावर्तन कोण दोनों बराबर होते हैं। इसके बाद गाइस देखिए तीसरा क्वेश्चन था, समभारिक किसे कहते हैं? Very very most important question है ये। तो समभारिक की डेफिनेशन आप यहाँ से पढ़ सकते हो, यानी जिसके परमाणु संख्या लगभग अलग, सॉरी जिसके परमाणु संख्या अलग तथा परमाणु भार समान हो, उसे हम क्या कहते हैं? समभारिक कहते हैं। एंड चौथा क्वेश्चन है, अनैच्छिक पेशी के कार्य लिखिए। तो यहाँ पर ये कार्य लिखे हुए हैं, तो इनमें से आपको तीन ही क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, लेकिन यहाँ पर हमने चारों कर दिए, आप कोई भी तीन क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। इसके बाद जो चौथा क्वेश्चन पूछा गया है, इसमें बोला गया है चार प्रश्न दिए हुए, तीन प्रश्न आपको हल करने हैं। तो पहला नियम है ओम का नियम। ओम का नियम आप यहाँ पे इजीली देख सकते हो गाइज। दूसरा क्वेश्चन है, हाइड्रोजन के तीन समस्थानिकों के नाम लिखिए। तो हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक ये रहे, hydrogen one, hydrogen two and hydrogen three, यानी प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्राइटियम। इसके बाद गाइज देखिए तीसरा क्वेश्चन है, पादप और जंतु कोशिका में तीन अंतर लिखिए। तो ये रहे आपके सामने पादप और जंतु कोशिका में तीन अंतर, इनको इजीली आप लिख सकते हो। एंड लास्ट क्वेश्चन है, न्यूरॉन या तंत्रिका कोशिका का नामांकित चित्र बनाइए। तो इस तरीके से आप अपना डायग्राम बना करके Science के पेपर को कवर कर सकते हो।
अगर आपको भी पढ़ाई में डाउट्स आते हैं, आपका कोई भी क्वेश्चन हो, डाउट हो या कंसेप्ट हो या बोर्ड्स हो या जेई नीट का कोई भी क्वेश्चन हो, तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि Filo आपके साथ है। 24 घंटे आपको थ्री इजी स्टेप में सारे डाउट सॉल्व कर दिए जाएंगे। सबसे पहले आपको डाउनलोड करना है, साइन अप कर लेना है, उसके बाद आपका जो भी क्वेश्चन उसका फोटो खींचना है या उसे टाइप करके भी आप उसका सॉल्यूशन पा सकते हो। सिक्सटी सेकंड में यहाँ पर टीचर आपसे कनेक्ट हो जाएंगे।
कि बल्ब की पावर कितनी है अगर बल्ब जो है वो 220 वोल्टेज पर ऑपरेट हो रहा है, राइट। इस बैटरी का जो वोल्टेज है वो आपको गिवन है 220। तो ये आपको सिंपल रिलेशन हो गया यहाँ पर। अब अगर कोई आपको और डाउट है तो आप बताइए।
तो गाइस देर किस बात की, लिंक डिस्क्रिप्शन में जाइए, डाउनलोड कीजिए, अपने डाउट को क्लियर कीजिए।